हेलो गाइस, तो आज इस वीडियो में हम आपके समाजशास्त्र के चैप्टर नंबर टेन की बात करेंगे। तो यहाँ पर गलत प्रिंट हो गया है, चैप्टर नंबर नाइन प्रिंट हो गया है, यानी कि आपको चैप्टर नाइन तक वीडियो प्रोवाइड कराया गया है, आप उसे जाकर देखिए। जो लोग BA second year fourth semester का इस बार एग्ज़ाम देंगे समाजशास्त्र का, उनके लिए ये वीडियो है। और साथ ही जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, यदि उनके एग्ज़ाम में समाजशास्त्र के क्वेश्चन पूछते हैं तो वो इस वीडियो को देख सकते हैं। तो इसके पहले वाले वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो चैप्टर नंबर टेन का क्या नाम है, यानी चैप्टर टेन का क्या नाम है, जाति असमानता। चलिए हम बात करते हैं अब जाति असमानता के बारे में। कितने क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, आधुनिक विश्व का महान विरोधाभास यह है कि प्रत्येक स्थान पर मनुष्य स्वयं को समानता के सिद्धांत का समर्थक मानता है, बनाता है और प्रत्येक स्थान पर वे अपने जीवन में तथा दूसरे के जीवन में असमानता की विद्यमानता का समान सामना करते हैं। किसने कहा था? आंद्रे बेताई ने कहा था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जाति का अर्थ है ऐसे मानव समूह से जिसके विशेषाधिकार तथा दायित्व जन्म से निश्चित होते हैं तथा धर्म व जादू टोने द्वारा समर्थित व अनुमोदित होते हैं। यह उत्कथन किसका है? मार्टिडेल एवं मार्टिडेल व मोनेकेसी का है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जब कोई वर्ग कुछ यानी कि बहुत कुछ अनुवांशिक हो जाता है तो हम उसे जाति कह सकते हैं। यह कथन किसका है? निम्न में से सी एच कूले का है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? इस जाति एक बंद वर्ग है। वर्ग के संदर्भ में जाति की व्याख्या करते हुए यह कथन किसने दिया था? मजूदार तथा मदान ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। क्या कहा था? जाति एक वर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्विवाह अंतर्विवाह व वंशानुक्रमण के द्वारा वंशानुसंक्रमण के द्वारा प्रदत्त पद की सहायता से सामाजिक वर्गों के स्थिर व अस्थायी कर देना ही जाति है। परिभाषा किसकी है, यानी किस विद्वान ने दिया था? हावेल ने दिया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, निम्न में से कौन जाति की असमानताओं के लक्षण हैं? तो समाज का खंडीय वर्गीकरण तथा असमानता, संतरण तथा असमानता, खान पान तथा सहभोग संबंधी असमानताएं, ये सभी क्या हैं? हमारे जातिवाद असमानताओं के लक्षण हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपने।
तो यहाँ पर हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है दिया है के केस, हाँ क्रेस शब्द की उत्पत्ति किस के क्रास्टा शब्द से हुई, यानी क्रेस शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई? तो पुर्तगाली भाषा से हुई। यहाँ पर दिख नहीं रहा, तो यहाँ पर दिया है प्रेसिया डी ओरेटा में जाति शब्द की उत्पत्ति का मतलब किस वर्ष पता लगाया गया? तो वर्ष 1965 में लगाया गया, सॉरी वर्ष 1665 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में दिए हैं, जाति एक व्यवस्था है जिसके अंतर्गत एक समाज अनेक आत्मकेंद्रित एवं एक दूसरे से पूर्णतः पृथक इकाइयों जातियों में विभाजित रहता है। इन इकाइयों के पारस्परिक संबंध ऊंच नीच के आधार पर सांसारिक रूप से निर्धारित होते हैं। यह परिभाषा किस विद्वान ने दी थी? जे एच हट्टन ने दी थी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन के दत्ता ने जाति की किन किन संरचनात्मक एवं सांस्कृतिक विशेषताओं का उल्लेख किया है? तो उपयुक्त में से सभी, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। डॉक्टर घुरिये ने जाति के किन प्रमुख लक्षणों का उल्लेख किया है? तो उपयुक्त में से सभी, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, डेहरेनड्राफ ने असमानता के चार प्रकार बताए हैं। निम्न में से किस असमानता का उल्लेख ड्रे ने हा यानी कि डेहरेनड्राफ ने किया है? किसने? उपयुक्त सभी ने। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। और हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है कि जाति व्यवस्था में निहित असमान अवसरों एवं प्रतिष्ठा का वितरण मुख्य रूप से सामाजिक स्वीकृतियों के द्वारा संचालित होता है, जिसका नियंत्रण उच्च स्तर के हाथों में होता है। यह मतलब कथन किसने दिया था? डी डी वर्मन ने दिया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। भारतीय जाति व्यवस्था के आधार पर स्तंभ चार वर्ग है। ये वर्ण हल्के श्वेत से लेकर पूर्ण काले तक हैं। इस अवस्था में शीर्ष पद ब्राह्मण है, जो लगभग तीन हजार वर्ष ईसा पूर्व भारत पर आक्रमण करने वाले आर्यों के वंशज हैं। यह कथन निम्न में से किसने दिया था? बार्न यानी कि बार्न्स एंड वेकर ने दिया था। ऑप्शन नंबर क्या है? सी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जातिवाद राजनीतिक की भाषा में उपजाति के प्रति क्रिया परम निष्ठा का भाव है। उक्त परिभाषा किसकी है? के एम पणिक्कर की है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जातिवाद अंध और परमोच्च समूह है जो न्याय के समस्त सामाजिक मापदंडों और चित्त नैतिकता व तथा सार्वभौमिक भ्रातृत्व की उपेक्षा करती है। यह परिभाषा निम्न में से किसने दी थी? काका कालेलकर ने दिया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। और क्या दिया गया है, जातिवाद राजनीतिक जातिवाद राजनीतिक रूपांतरित जाति के प्रति निष्ठा है। उक्त विचार निम्न में से किसके हैं? नर्मदेश्वर प्रसाद के हैं। ऑप्शन नंबर क्या है? ए इसका राइट आंसर है। निम्न में से कौन लैंगिक असमानता के कारण है? ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से सभी अलैंगिक यानी कि लैंगिक असमानता के कारण हैं। और क्या देगा हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में? Origins and growth of caste in India के लेखक कौन है? ए के एन के दत्त हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। स्त्रियों का सामाजिक और नैतिक शोषण उनके प्रति किस प्रकार की हिंसा को स्पष्ट करता है? सामाजिक हिंसा को स्पष्ट करता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। भारत में जातिगत असमानताएं किस प्रकार की समस्या हैं? संरचनात्मक समस्या है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिएगा? समाजशास्त्रीय संदर्भ में लैंगिक असमानता किस प्रकार की है अवधारणा है? सामाजिक। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। इंदिरा गांधी महिला योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? सन उन्नीस सौ पंचानवे में इंदिरा गांधी महिला योजना प्रारंभ किया गया था। आगे क्वेश्चन, निम्न में से किस लेखक ने विषमता को एक सामाजिक तथ्य के रूप में स्पष्ट किया है? किसने? आंद्रे बेताई ने विषमता को एक सामाजिक तथ्य के रूप में प्रकट किया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। सामाजिक विषमता की प्रकृति में समय के साथ परिवर्तन नहीं होता है, यह कथन क्या है हमारा? असत्य है, यानी कि समय के साथ परिवर्तन होता है। दैनिक अवलोकन यह से यह प्रकट होता है कि ब्राह्मण भी शूद्रों की तरह निम्न कोटि का कार्य करते थे। यह कथन किसका है? कोलबुक का है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में है, निम्नलिखित में से कौन सा विभेद लैंगिक है? परिवार में स्त्रियों की न्यूनतम स्थिति। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। हिंदू विधवा हिंदू विधवाओं और पुनर्विवाह का अधिकार देने वाला कानून सबसे पहले पारित हुआ था सन 1955 में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। निम्नांकित में से किस एक सुधारक ने लैंगिक विषमता को दूर करने के लिए स्त्री शिक्षा के प्रसार के लिए व्यापक प्रयत्न किए हैं? किसने? स्वामी दयानंद ने। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। निम्नांकित में से किस समाजशास्त्री ने भारतीय समाज को लैंगिक सॉरी भारतीय समाज को मौलिक और स्वभावगत रूप में यानी कि भावगत रूप से एक विश्वासपूर्ण समाज कहा? किसने? लुई ड्यूमा ने कहा है। ऑप्शन नंबर डी इसका सॉरी ए इसका राइट आंसर है। और क्या है? निम्नांकित में से कौन सी एक दशा जातिगत असमानता को अभिव्यक्त करती है? यानी कि उपयुक्त में से सभी, जन्म पर आधारित स्तरीकरण, परंपरागत व्यवसाय और अंतर्विवाह। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा?
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, भारत में लैंगिक विषमता संबंधी व्यवहारों की सीख की व्यक्ति को प्राप्त होती है समाजीकरण की प्रक्रिया द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी समाज में पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों या स्त्रियों को या स्त्रियों की अपेक्षा पुरुषों को दूसरे से अधिक श्रेष्ठ माना जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, लैंगिक विषमता कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आगे क्वेश्चन में दिया है, निम्नांकित में से कौन सी एक समस्या लैंगिक विषमता को अभिव्यक्त नहीं करती है? तो यात्रा कर रही स्त्री के गले से सोने की जंजीर खींच लेना। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से जातिगत विभेद कौन है? तो शूद्र जाति को मंदिर में प्रवेश का अधिकार नहीं है। ये क्या है, जातिगत विभेद है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो हमें यहाँ पर क्या दिया गया है, यहाँ पर दिया गया हमें कुछ मिलान दिए गए हैं, मैचिंग द फॉलोइंग क्वेश्चन है। ठीक है, सूची वन को सूची दो से मिलान करना है निम्नांकित दिए गए कूट की सहायता से। हमें एक नीचे मतलब दिया गया है आंसर, तो उसकी सहायता से हमें मिलान करना है। ठीक है, तो कूट का यानी कि कोड का ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, यानी कि पहले का चौथा यानी कि विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में बिना दहेज के अंतर्जाति व अंतर्धार्मिक विवाह का अधिकार। ऑप्शन नंबर यानी कि पहले का क्या होगा, चौथा नंबर होगा। दूसरे का हिंदू विवाह यानी कि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में विवाह विच्छेद का अधिकार, ऑप्शन नंबर ए। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 स्त्रियों द्वारा स्वयं अर्जित समर्पित पर पूर्ण अधिकार। और लास्ट वाला क्या है, दूसरा होगा यानी कि दहेज निरोधक अधिनियम 1961 सामाजिक तथा आर्थिक शोषण के विरुद्ध अधिकार। आप यानी कि ऑप्शन नंबर क्या है, बी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो गाइस हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है, भारत में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब की गई थी? सन उन्नीस सौ बानवे में भारत में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा एक कानून लैंगिक विषमता को दूर करने के लिए मतलब करने से संबंधित नहीं है? तो कौन नहीं है, इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। यह अस्पृश्यता अधिनियम 1955, ठीक है, अस्पृश्यता नियम 1955, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया है, संपूर्ण व्यवस्था क्या दिया गया है? संपूर्ण व्यवस्था ब्राह्मणों की प्रतिष्ठा पर निर्भर है। यह कथन किसका है? एन के दत्ता का है। ऑप्शन नंबर क्या है? ऑप्शन नंबर एक क्या है? इसका राइट आंसर है। सॉरी, हाँ, संपूर्ण व्यवस्था ब्राह्मणों की प्रतिष्ठा पर निर्भर करता है। यह कथन किसका है? एन के दत्ता का है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? भारतीय समाज में परंपरागत रूप से महिलाओं की सबसे अधिक अच्छी स्थिति थी वैदिक युग में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? महिला सशक्तिकरण की आवाज़ किस युग में सबसे अधिक जोरदार ढंग से उठाई गई थी? ऑप्शन नंबर डी आधुनिक काल में। और क्या दिया गया है? इन क्या दिया है? इन इक्वेलिटी अमंग मेन के लेखक कौन है? आंद्रे बेताई हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। पूर्ण समानता को यदि यह विद्यमान है मान्यता देना असंभव हो सकता है तो परंतु असमानता को मान्यता देना आसान है, यानी कि आसान है। यह कथन किसका है? ओकेन का है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। निम्न में से कौन जाति की विशेषता है? चलिए देखते हैं निम्न में से कौन सी जाति की विशेषता है। तो गाइस इनमें से सभी क्या है? जाति की विशेषता, यानी कि जाति केंद्र स्थिरता, भोजन, सहवास पर प्रतिबंध, स्थलांतर संसरण, ये सभी क्या है? जाति की विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्न में से किसके कारण जाति प्रथा में परिवर्तन हो रहे हैं? तो औद्योगिकरण, नगरीकरण, शिक्षा का प्रसार। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। और हमारा एक नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है, निम्नलिखित में से किसने अपने अध्ययनों में सभी समाजों में यौन आधारित श्रम विभाजन पाया है? किसने? मूरडाक ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है, किसका कथन है कि बिना परंपराओं तथा नियमों के समाज की कल्पना नहीं की जा सकती है और यह ही सामाजिक असमानताओं को जन्म देते हैं? किसने? आंद्रे बेताई ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। भारत में 2001 की गणना के अनुसार कितनी महिलाएं हैं? भारत में 2001 जनगणना के अनुसार भारत में कितनी महिलाएं हैं? उनचास पॉइंट सत्तावन करोड़। ऑप्शन नंबर क्या है? ए इसका राइट आंसर है। और क्या दिया गया है? स्त्रियों की स्थिति सुधारने में निम्नलिखित में से किन किन समाज सुधारकों ने योगदान दिया है? किसने? उपयुक्त में से सभी ने योगदान दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से जाति का आधार कौन सा है? तो जन्म। ऑप्शन नंबर क्या है इसका? बी राइट आंसर है। वह समूह कौन सा है जिसकी सदस्यता जन्म से निर्धारित होती है, आजन्म रहती है? क्या है? आजन्म रहती है। जाति। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। आपकी जाति जन्म से ही निर्भर, मतलब जन्म से ही रहती है। और क्या दिया गया है? किसने कहा है कि जाति एक बंद वर्ग है? मजूमदार ने कहा है। मजूमदार ने कहा है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है। इन्होंने कहा है कि जाति एक बंद वर्ग है।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नांकित में से जाति व्यवस्था को स्थायी बनाए रखने वाला प्रथम यानी कि प्रमुख आधार कौन सा है? अंतर्विवाह। क्या है? अंतर्विवाह। ये क्या है? यानी कि जाति व्यवस्था को स्थायी बनाए रखने वाला प्रमुख वेश है, आधार है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। निम्नांकित में से किस दशा को जाति व्यवस्था का सहयोगी दशा कहा जाता है? गुरुकुल शिक्षा पद्धति को। ऑप्शन नंबर क्या है? सी इसका राइट आंसर है। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। यदि वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो गाइस आपका graduation second semester and fourth semester का एग्जाम अगले मंथ से यानी कि सितंबर में, ठीक है, यानी कि अगस्त के बाद सितंबर में 10 तारीख से स्टार्ट होने की संभावना है, यानी कि 10/8/2023 से स्टार्ट होने की संभावना है आपके graduation second semester and fourth semester का एग्जाम। तो धन्यवाद, चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और भी अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िए। आपको टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सबसे ऊपर, आप वहां से जाकर जुड़कर पूछ सकते हैं। जय हिंद, जय भारत। सेकेंड ईयर फोर्थ सेमेस्टर का कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। <clears throat> तो आपके BA second year fourth semester में समाजशास्त्र का भी एग्जाम होगा। तो जिन लोगों को जो जो सब्जेक्ट मिला है सभी सब्जेक्ट के हम वीडियो प्रोवाइड कराएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा। तो ये वीडियो समाजशास्त्र का है, किसका है? समाजशास्त्र का, BA fourth semester chapter 11 है, धार्मिक निवंशनी एवं क्षेत्रीय समस्याएं। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भारत में कुल कितने धर्म पाए जाते हैं? चार प्रकार के धर्म पाए जाते हैं। हीनयान और महायान किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से। श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदायों का संबंध किससे है? जैन धर्म से है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से कौन इंडो आर्यन परिवार की भाषा नहीं है? गौड़ी। निम्न में से कौन हिंदी भाषा का क्षेत्र नहीं है? पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विद्वान ने भारत को प्रजाति का अजायब घर कहा है? हर्बर्ट रिजले ने कहा है। आगे क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कारण भारत में क्षेत्रीय असंगति के लिए उत्तरदायी है? उपयुक्त में से सभी, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। हट्टन ने भारतीय जनसंख्या में कितनी प्रजातियों के लक्षणों का वर्णन किया है? छह, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। प्रभु जाति की अवधारणा किस समाजशास्त्री ने दी थी? श्रीनिवास ने। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है? रिजले ने भारतीय समाज में कितनी प्रजातियों के लक्षणों का उल्लेख किया है? सात, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। धर्म की विशेषताएं निम्न में से कौन सी हैं? उपयुक्त में से सभी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, धार्मिक असामंजस्यता की विशेषताएं निम्न में से कौन है? उपयुक्त में से सभी, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, क्षेत्रीय असामंजस्यता की विशेषताएं निम्न में से कौन सी हैं? उपयुक्त में से सभी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से यानी कि निम्न से या निम्नलिखित में से कौन क्षेत्रीय असामंजस्य का दूसरा परिणाम है? उपयुक्त में से सभी हैं। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है, निम्न में से कौन समाज में धर्म की भूमिका को स्पष्ट करता है? सामाजिक संगठन का आधार, सामाजिक नियंत्रण का प्रभावपूर्ण साधन, व्यक्तित्व के विकास का सहायक। ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से सभी। निम्न में से कौन धर्म की नकारात्मक भूमिका को स्पष्ट करता है? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन दिया है, निम्न में से किसे धर्म की आधुनिक प्रवृत्तियों में शामिल किया जा सकता है? तो उपयुक्त में से सभी धर्म की प्रवृत्तियों में शामिल किया जा सकता है। आधुनिक काल में आधुनिक काल में धर्म के स्वरूप को निम्न में से कौन स्पष्ट करता है? उपयुक्त में से सभी आधुनिक काल में धर्म के स्वरूप को स्पष्ट करते हैं। ऑप्शन नंबर ए, बी और सी तीनों सही हैं। और आगे क्वेश्चन दिया है, निम्न में से कौन धर्म के आकारात्मक पक्ष को समर्थन करता है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन निजाति की विशेषताएं हैं? उपयुक्त में से सभी निजाति की विशेषताएं हैं। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दिया है, छोटा नागपुर की निजातियों द्वारा निम्न में से कौन सा आंदोलन किया गया है? उपयुक्त में से सभी, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। धार्मिक असमंजस्य के सुधार हेतु निम्न में से कौन से उपाय उचित हैं? उपयुक्त में से सभी हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दिया है, धर्म की उत्पत्ति के आत्मवादी सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? टायलर हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। किस समाजशास्त्री ने धर्म को समाजशास्त्री घटना के साथ साथ एक व्यक्तिगत अनुभव भी माना है? मेलिनोवस्की ने। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो गाइस हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, धर्म की उत्पत्ति के मानवतावादी सिद्धांत के समर्थक कौन है? कार्डिंगटन है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन में दिया है, elementary forms of religious life नामक पुस्तक के लेखक कौन है? दुर्खीम है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन धर्म की उत्पत्ति के प्रकृतिवादी सिद्धांत का प्रतिपादक है? मैक्स मूलर है प्रकृतिवादी सिद्धांत के प्रतिपादक। निम्नलिखित में से धर्म का प्रकार है समाज में एकता की भावना विकसित करना, सामाजिक निमंत्रण बनाए रखना, पवित्र और अपवित्र में भेद करना, ये सभी क्या है हमारे धर्म के प्रकार हैं। आगे क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी दशा भारत में धार्मिक असामंजस्य का परिणाम है? भाषाई भिन्नता, निक्षरता की समस्या, कौन है? सांस्कृतिक भिन्नता। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी दशा क्षेत्रवाद का कारण नहीं है? तो धार्मिक भिन्नताएं, ये सभी क्या है? क्षेत्रवाद के कारण नहीं है, धार्मिक भिन्नताएं।
आगे क्वेश्चन, जो समुदाय अपनी पृथक सांस्कृतिक पहचान बनाए रखने के लिए स्वयं को दूसरे समुदायों से भिन्न समझता है उसे हम सजातीय समुदाय कहते हैं। क्या? सजातीय समुदाय। आगे क्वेश्चन, भारत में निम्नलिखित में से किस धर्म के अनुयायियों का प्रतिशत सबसे कम है? जैन धर्म के अनुयायियों का प्रतिशत सबसे कम है। आगे क्वेश्चन, भारतीय समाज में निम्न में से कौन सी भिन्नताएं पाई जाती हैं? तो हमारे भारतीय समाज में क्षेत्रीय विशेष भिन्नताएं और भाषाई भिन्नताएं और भौगोलिक भिन्नताएं, यानी कि तीनों प्रकार की भिन्नताएं पाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। भारतीय समाज में सजातीय भावना के कौन कौन से कारण हैं? धर्म भी है और भाषा भी है और सांप्रदायिकता भी है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन क्षेत्रीय क्षेत्रीयतावाद की विशेषताएं हैं? तो ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर, यानी कि सभी क्षेत्रीयतावाद की विशेषताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन कारक क्षेत्रीयवाद के प्रकार के लिए उत्तरदायी है? तो भाषावाद, आर्थिक कारक, प्राकृतिक कारक, ये सभी क्या हैं? हमारे क्षेत्रीय कारक क्षेत्रीयवाद के प्रसार के लिए उत्तरदायी यानी जिम्मेदार हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, यानी कि सभी होगा। आगे क्वेश्चन, निम्न में से कौन क्षेत्रीयवाद के दुष्ट परिणाम हैं? सामाजिक प्रगति में बाधक, सामाजिक न्याय को चुनौती देना, भाषावाद की समस्या का जन्म, ये सभी क्या है? क्षेत्रीयतावाद के दुष्ट परिणाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह कथन क्षेत्रीयता राष्ट्रीयता के अधीन होती है, निम्न में से किस विद्वान का है? मुखर्जी का है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रिमिटिव रेजिलन नामक पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई थी? प्रिमिटिव रिलीजन नामक पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई? लोबी के द्वारा लिखी गई। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। पवित्र एवं अपवित्र का संबंध निम्न में से किससे है? धर्म से है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। निजातियों निम्न में से धर्म से क्या विद्यमान रहता है? यानी कि निजातियों में निम्न में से क्या विद्यमान रहता है? समानता विद्यमान रहता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। महार आंदोलन किसने अभिप्रेरित किया था? महार आंदोलन किसने अभिप्रेरित किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अभिप्रेरित किया था महार आंदोलन को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। और क्या दिया गया है? होमो क्या दिया है? होमो हाइरिकस पुस्तक के लेखक कौन है? लुई डीमो है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। कौन सा क्षेत्रीय मुद्दा नहीं है? तो मारवाड़ी लैंड, ये क्या है? हमारा क्षेत्रीय मुद्रा नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। सब अलर्टन स्टडीज पर किसने कार्य किया था? रणजीत गुहा ने किया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा?
रिलीजन इन इंडिया किसकी कृति है? Religion in India T N Madan की कृति है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। हार्ट इन पेट्री आर्की किसका कार्य है? कमला भसीन का है। हार्ट इन पेट्री आर्की किसका कार्य है? कमला भसीन का है। ऑप्शन नंबर क्या है? ए इसका राइट आंसर है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया होगा। यदि नहीं किए हैं तो कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो गाइस आपका graduation second semester and fourth semester का एग्ज़ाम सितंबर में 10 तारीख से स्टार्ट होने वाला है, यानी कि 10/8/2023 से स्टार्ट होगा। तो ध्यान दीजिएगा। यदि आप कोई भी जानकारी चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, आपको वहां पर सभी जानकारी प्रोवाइड कराई जाएगी या आप वहां पर पूछ सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद। चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को सभी के दोस्तों के साथ शेयर करिए जो BA second year fourth semester का एग्जाम देंगे समाजशास्त्र।